हाय फ्रेंड, टेक्निकल SHIRAJI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आजकल देखते होंगे कि जब आप विंडो 10 या विंडो 11 को इंस्टॉल करते हो नए जनरेशन के लैपटॉप या नए जनरेशन के डेस्कटॉप में, जिनमें नई hard disk लगी भी आती है ssd, तो उनमें हमको hard disk शो नहीं होती जब हम विंडो इंस्टॉल करते हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस प्रकार से इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। तो मैं आपको दो तरीके बताऊंगा इस प्रॉब्लम को सोल्व करने का, ठीक है। पहले तरीके में बताऊंगा आपको ड्राइवर के बारे में कि जो ड्राइवर है आपको अपनी पेन ड्राइव में किस प्रकार से कॉपी पेस्ट करने हैं। दूसरा तरीका बताऊंगा कि आप अपने मॉडल नंबर से, आपका जो पीसी है या आपका डेस्कटॉप या लैपटॉप है, उसके मॉडल नंबर से आपको ड्राइवर सर्च करने होंगे रैपिड स्टोरेज TECHNOLOGY नाम से, रैपिड स्टोरेज TECHNOLOGY, ठीक है। तो दोनों तरीके आप देख लो, ठीक है। तो चलते हैं अपने डेस्कटॉप पर, जहां से हम इस प्रोसेस को देखेंगे। तो फ्रेंड्स, ये है पहला तरीका। पहले तरीके में आपको दिख रहे होंगे दो ड्राइवर हैं, जैसा कि आप देख रहे हो, एक बीएमडी और एक नॉन बीएमडी। यदि आपका लैपटॉप है तो आप बीएमडी, यदि आपका डेस्कटॉप है तो नॉन बीएमडी। तो आपको क्या करना है, इन दोनों को कॉपी कर लेना है। क्या करना है, दोनों को कॉपी कर लेना, ठीक है। आपको, आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, सीधा इन्हें कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद आपको जहां आपकी पेन ड्राइव है, जिसमें विंडो 10 आपने बना रखी है, विंडो 10 की बूटेबल पेन ड्राइव, उसमें जाके आपको इसे सीधा पेस्ट कर देना, ठीक है, पेस्ट कर देना। तो अब आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ पेस्ट करने कर देना। सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो प्रोसेसर है इंटेल का होना चाहिए। यदि आपका इंटेल का प्रोसेसर नहीं है, बाई चांस आपका राइजन या एएमडी प्रोसेसर है, उसमें ये काम नहीं करेगा, ठीक है। अब आप, अब आपको चलना है अपनी जो विंडो इंस्टॉलिंग का प्रोसेस है वहाँ पर आपको चलना है। तो चलते हैं अपने विंडो इंस्टॉलिंग के प्रोसेस पे। तो हम आ विंडो 10 के इंस्टॉलिंग प्रोसेस पर हम आ गए हैं। अब, अब हमें क्या करना है, अपने प्रोसेस को फटाफट कर लेना है। तो हम पहुंच गए हैं जहाँ पर हमारी hard disk शो नहीं होती है, ठीक है। अब क्या करना है, ये जो लोड ड्राइवर है हमें यहाँ पर करना है क्लिक। आप देख सकते हो ये लोड ड्राइवर पर करना, करना है क्लिक। उसके बाद ब्राउज़र, ब्राउज़र करने के बाद हमें जाना है जहाँ हमारी विंडो 10 की पेन ड्राइव है, हमें वहाँ पर जाना है, ठीक है। तो हम चलते हैं अपनी विंडो 10 की पेन ड्राइव पर।
तो विंडो 10 की पेन ड्राइव पर आ गए। तो हमको ये अब दोनों जो सॉफ्टवेयर हमने डाउनलोड करे थे, मतलब अपनी पेन ड्राइव में जो हमने पेस्ट करे थे, हमें दिखाई दे रहे होंगे BMD और नॉन BMD। क्या करना अब, मेरा लैपटॉप है तो मैं इसलिए इस सेलेक्ट करूँगा किसको, BMD को। तो BMD को सेलेक्ट कर लेना, यदि आपका डेस्कटॉप है तो नॉन BMD को सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद क्लिक करने के बाद फिर नीचे वाला सेलेक्ट करना, उसके बाद हमें कर देना है ओके। ओके करने के बाद हमें करना है फिर नेक्स्ट। क्या करना, नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद थोड़ा टाइम लगेगा, हमारी प्रोसेसिंग ले लेगा और फिर हमें अपनी हार्ड डिस्क शो हो जाएगी। तो हमारी हार्ड डिस्क हमें शो हो गई है। तो अब आप इसमें अपनी जो विंडो है उसको इंस्टॉल कर सकते हो। अब चलते हैं दूसरे तरीके पर। दूसरे तरीके पे चलते हैं अपने डेस्कटॉप पर। हम आ गए अपने डेस्कटॉप पर। हमें चाहिए एक ब्राउज़र, हमें अपने ब्राउज़र को खोल लेना, तो मैं खोल लेता हूँ गूगल क्रोम को। यहाँ पर टाइप करना हमें जो हमारा मॉडल नंबर है हमारे लैपटॉप या पीसी का, या सीरियल नंबर से भी आप फाइंड कर सकते हो, सिर्फ आपको अपने ड्राइवर फाइंड करने हैं। तो मैं डाल देता हूँ, मेरा लैपटॉप है एच पी का, एच पी का टू फिफ्टी जी एट। उसके बाद लिखना rapid, rapid storage technology driver. मुझको लिखने के बाद करना एंटर। आपको अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के हिसाब से फाइंड करना, आपका जो भी डेस्कटॉप मॉडल नंबर है या लैपटॉप मॉडल नंबर है। उसके बाद कर देना एंटर। एंटर करने के बाद मैं आ जाऊंगा, जैसा कि देख सकते हो ये लिख रहा HP two fifty G eight notebook PC software and driver download. मैं कर दूंगा इस पर क्लिक। क्लिक करने के बाद मुझे नीचे करना है जो मेरी ऑपरेटिंग सिस्टम है उसे सेलेक्ट करना है, विंडो 10 या विंडो 11। मुझे चाहिए विंडो 10 के लिए। कौन सा विंडो 10 है, विंडो 10 64। उसके बाद कर देना सबमिट। अब मेरे जो लैपटॉप के जो ड्राइवर है मुझको यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे सारे के सारे, ठीक है। तो मुझे जाना है किस पर, मुझे जाना है ड्राइवर स्टोरेज पर। किस पर, ड्राइवर स्टोरेज पर। ये रहा ड्राइवर स्टोरेज और यहाँ पर जाना Intel rapid storage technology, Intel rapid storage technology. तो मेरा 11 जनरेशन मतलब 11 जनरेशन का है, कौन सा, आई थ्री इलेवन जनरेशन। तो मैं करूँगा Intel rapid storage technology driver tiger lake. मुझे क्या करना, इसे करना है डाउनलोड। क्या करना है, डाउनलोड। तो मैं इसे डाउनलोड कर लूँगा। तो ये हो गए मेरे पीसी में अब डाउनलोड। डाउनलोड होने के बाद मुझे उसी फोल्डर में जाना है जहां मेरा ये ड्राइवर डाउनलोड हुआ है, ठीक है।
तो मैं कर लूँगा इसे ओपन। ओपन करने के बाद मेरा जो ड्राइवर है ये हो गया डाउनलोड मेरे पीसी में। उसके बाद इसका नाम नेम चेंज कर देते हैं ताकि हमें पहचान, जब हम इसे कॉपी करके अपने पेन ड्राइव में डालेंगे तो पहचानने में आसानी से करते हैं टाइगर लेक, टाइगर लेक, ठीक है। और इसे करेंगे हम एक्सट्रैक्ट। तो उसके लिए सेवन जिप सॉफ्टवेयर को आपको अपने पीसी में इंस्टॉल कर लेना है। तो मेरा पहले से इंस्टॉल है तो इसलिए मैं ज़रूरत नहीं है। वैसे मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो बाकायदे आपको एक्सट्रैक्ट फाइल मिलेगी, सिर्फ आपको वहाँ से डाउनलोड करना है और अपनी पेन ड्राइव में कॉपी करके पेस्ट कर लेना, ठीक है। तो मैं गया seven zip, seven zip software आपको डाउनलोड करना होगा यदि आपके पीसी में नहीं है, ठीक है। उसके बाद करना आपको एक्सट्रैक्ट टू टाइगर लेक, इसे कर लेना एक्सट्रैक्ट। ये जो एक्सट्रैक्ट करिए फाइल, इसे कर लेना अब हमको कॉपी। क्या करना, कॉपी। कॉपी करने के बाद अब हमें अपनी जो विंडो है, हमारी जो विंडो 10 की या विंडो 11 की you bootable pen drive है उसमें जाना है और यहाँ पर इसे कर देना पेस्ट, सीधा हमें पेस्ट कर देना, ठीक है। थोड़ा टाइम लगेगा, पेस्ट हो जाएगा। तो ये हमारे जो पेन ड्राइव है, जो बूटेबल पेन ड्राइव थी हमारी विंडो की, उसमें हो गए पेस्ट। पेस्ट होने के बाद चलते हैं अपनी विंडो इंस्टॉलिंग के प्रोसेस पे। तो हम आ गए अपने विंडो, विंडो 10 की विंडो, मतलब जो हमारी इंस्टॉलिंग है उस प्रोसेस पर आ गए। हमें क्या करना है, सेम प्रोसेस करना, वही लोड ड्राइवर ब्राउज़र करना है। क्या करना है, ब्राउज। हमें जाना अब विंडो 10 पर की पेन ड्राइव पर, विंडो 10 की पेन ड्राइव पर। यहाँ पे हमें जो टाइगर लेक नाम से जो सॉफ्टवेयर वो फोल्डर हमने जो कॉपी पेस्ट करा था वो दिखाई दे रहा होगा। इस पर करना है क्लिक, उसके बाद F six, F six select करने के बाद ओके। उसके बाद हमें कर देना नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद कुछ टाइम लगेगा, उसके बाद आपकी hard disk शो हो जाएगी, ठीक है। तो मैं दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, डाउनलोड कर लेना। आपको यदि आप चाहो कि मैं तो खुद ही खुद ही डाउनलोड करना चाहता हूँ ड्राइवर को, तो आप अपने मॉडल नंबर से या अपने सीरियल नंबर से, जो आपका डेस्कटॉप या लैपटॉप का मॉडल नंबर, उससे अपने ड्राइवर फाइंड कर लीजिए। ड्राइवर फाइंड, ड्राइवर में आपको देखना है एक स्टोरेज TECHNOLOGY करके, स्टोरेज TECHNOLOGY या रैपिड स्टोरेज TECHNOLOGY करके ड्राइवर होगा। उस ड्राइवर को आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद उसे एक्सट्रैक्ट कर लेना। एक्सट्रैक्ट के लिए आपको सेवन जिप सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लेना, उसके बाद इंस्टॉल कर लेना, उसके, उसके थ्रू आप इसे एक्सट्रैक्ट कर लेना। एक्सट्रैक्ट करने के बाद जो आपका एक्सट्रैक्ट फोल्डर है उसे कॉपी करके अपनी जो पेन ड्राइव है, बूटेबल पेन ड्राइव है, उसमें पेस्ट कर देना, ठीक है। उसके बाद बाकी प्रोसेस है जैसे मैंने आपको दिखाया है, आप कर लेना, ठीक है। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you, धन्यवाद।